नमस्कार साथियों, न्यूज़क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। हिंदी पट्टी के राजनीतिक दल गैर हिंदी पट्टी क्षेत्रों में किस तरह की राजनीतिक हैसियत रखते हैं, इससे पता चलता है कि वह भारत की विविधता को समेटे क्यों या नहीं। तो तमिलनाडु और महाराष्ट्र की राजनीति पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं हमारे प्रमुख संपादक प्रबीर पुरकायस्थ। साल 2014 के चुनाव में तमिलनाडु में भी सुनामी थी, modi लहर के बावजूद भी वहां पर एआईएडीएमके ने सैंतीस सीटें जीती। अब इस बार की चुनावी स्थिति में आपको कैसा लग रहा है कि साल 2019 में क्या स्थिति रहेगी?
देखिए, दक्षिण भारत वैसे भी नॉर्थ के साथ अक्सर वोट नहीं करता, कभी-कभी करता है, कभी-कभी नहीं भी करता है। तो इस बार अगर देखें तो दक्षिण भारत में ख़ास तौर से तमिलनाडु में राजनीति कुछ और दिशा में जा रही है, क्योंकि वहाँ मुख्य जो भूमिका है DMK और एआईडीएमके के रही है पिछले चार पांच चुनावों से। और ख़ास तौर इस बार जो मुद्दा है, ये पहली बार Jayalalithaa चुनावी मैदान में नहीं है, क्योंकि उसका उनका देहांत हो गया है। तो इसीलिए ए एआईएडीएमके का क्या हसर होगा वो देखना पड़ेगा। जो हमारी जो संवाददाता ग्राउंड पे हैं उनकी रिपोर्टिंग आप देखें, लगता है कि एआईएडीएमके की हालत इस वक्त इतना अच्छा नहीं है। पिछले बार के चुनाव अगर देखें तो आप देखेंगे कि वहाँ पर पिछले बार सैंतीस सीटें उनको मिली थी और इस बार अगर आप देखें तो संभावना यही है कि अगर कुछ स्विंग होता है वोटों की, एआईडीएमके की वोट कुछ कम हो जाती है, जिसमें लगता है कि उनका वोट पाँच सात परसेंट अगर घटता है तो
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। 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 अगर यहाँ पे देखें, अगर सात फीसदी स्विंग होता है, वैसी स्थिति में अगर उसी चुनाव को हम देखें तो एआईडीएमके ग्यारह पर चली जाती है और DMK अट्ठाईस।
हाँ, इस वक्त एआईएडीएमके बीजेपी के साथ है, एक हिसाब से उनका समझौता है, और DMK Congress के साथ है और कुछ और पार्टी जिसमें लेफ्ट पार्टी भी शामिल है उनके साथ सीट एडजस्टमेंट है Congress की और DMK की अलायंस है।
हम्म, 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 हम्म,
तो इस तरह से एक तरफ से कह सकते हैं कि ये तीन पार्टियां इकट्ठा, लेफ्ट, Congress और DMK एक साथ है।
हम्म, हम्म,
तो ये अगर सात परसेंट स्विंग जिसकी आप जिक्र कर रहे थे अगर होता है तो बहुमत DMK, Congress और लेफ्ट के, के पास जाएगा।
हम्म, हम्म,
पर सवाल है यहाँ आप सात परसेंट स्विंग की बात कर रहे हैं, जबकि अगर हम पिछले बाई इलेक्शन देखें तो उसमें करीब करीब डीएम एआईडीएमके की सोलह से सत्रह परसेंट वोट कम हुए थे पार्लियामेंट या असेंबली चुनाव के मुकाबले में।
हम्म,
तो ये देखते हुए मुझे लगता है कि एआईडीएमके की इस वक्त वोट की स्थिति काफ़ी नाजुक रहेगी और DMK की जो पक्ष है ये इस वक्त उनका पलड़ा भारी चल रहा है और आश्चर्य नहीं होना चाहिए वो अगर तमिलनाडु को स्वीप करे, क्योंकि तमिलनाडु की और एक खासियत रही है चुनाव में, वो है कि जो जो भी पार्टी जीतता है तो भारी बहुमत से जीतता है, तो वो नैरो मार्जिन से थोड़ा सा ज़्यादा सीट जीते ऐसा नॉर्मली होता नहीं है।
हम्म।
तो ये तो इधर ये तो उधर जाता है, तो इस बार लगता है इधर जो है DMK की तरफ जो पलड़ा काफ़ी भारी है।
बहुत मुश्किल होता है कि एआईएडीएमके जैसी पार्टियां भाजपा जैसी पार्टियों से गठबंधन करें। एक तो ये फैक्टर, दूसरा टीटी Dhinakaran का फैक्टर जो शशिकला के भांजे हैं, ये फैक्टर। और वहाँ की पार्टियां हमेशा ये नहीं चाहती, मतलब वो ये वो क्षेत्रीय जो पार्टियां हैं वो भाजपा से गठबंधन करने में कतराती हैं, तो जो उनका कोर वोटर होगा वो भी टूटा होगा। ऐसी स्थिति में आपको नहीं लगता कि ये जो अब की बार का चुनाव है 2019 में, वहाँ पे भाजपा के लिए कोई जगह नहीं बची हुई है?
लग तो रहा है कि भाजपा जो जगह बनाने की कोशिश कर रही कर रहा था, ख़ास तौर से एआईएडीएमके के अंदर हस्तक्षेप करके उनको पार्टी को पीछे से चलाने के जो आ, रोल अदा कर रहा था, उससे एआईएडीएमके के कुछ कोर जो सेक्शंस है वो काफ़ी नाराज़ है। दूसरी बात आपने जो कहा, अगर इनका जड़ देखें तो जड़ तो द्रविड़ कड़गम मूवमेंट से है, जो कि एक एंटी, ख़ास तौर से एक एंटी ब्राह्मणिकल रोल है उसका, और ख़ास तौर से उनका एक एथिस्ट रवैया रहा है।
हम्म। हम्म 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 हाँ।
तो वो कोर देखते हुए लगता नहीं बीजेपी के साथ इस तरह की राजनीति का मेल बहुत हो सकता है। और आपने जो कहा कि शशिकला इस वक्त अगर देखा जाए तो Jayalalithaa को लेगेसी कैरी कर रहा है, ये एआईएडीएम के सपोर्टर्स को लगता है। तो इसीलिए मैं नहीं समझता ये एडीएम की जो अभी पार्टी है जो बीजेपी के साथ लड़ रहा है, तो ये इस चुनाव के बाद उस फॉर्म में रहेगा, एक रंप एआईडीएम के के ना की तरह से रह जाएगा और इसका मुख्य एआईडीएमके का जो धारा है वो शायद शशिकला दिनकरन के साथ रहेगा।
कहा जाता है कि जब भारतीय राजनीति में उत्तर भारत में जब दलितों के बारे में बात नहीं की जाती थी, उस समय से ऐसे क्षेत्रों में दलित या क्या कहते हैं ब्राह्मणवाद के खिलाफ की बातें की गई। अगर इस फैक्टर को भी देखें और भाजपा को देखें कि भाजपा अगर बहुत उग्र होकर के अपना राष्ट्रीय प्रचार कर रही है, वैसी स्थिति में और तुतीकोरिन फायरिंग को लेकर के और किसानों के डिस्ट्रेस को लेकर के, इन सारी क्षेत्रों में आपको लगता है कि ये जो सात प्रतिशत का हम जो स्विंग आकलन कर रहे हैं, इससे ज़्यादा वो स्विंग जा, जा सकता है?
मैंने यही कहा कि तमिलनाडु का इतिहास यही रहा है, एकदम इधर स्विंग करता है तो उधर स्विंग करता है।
हम्म।
उसको देखते हुए DMK स्वीप करेगा तमिलनाडु में, DMK और उसके साथ जो पार्टी है स्वीप करेगा तमिलनाडु में, इसका संभावना मुझे तो ज़्यादा लगता है।
अब महाराष्ट्र पर आते हैं। महाराष्ट्र में देखें तो एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन और उधर बीजेपी और शिवसेना का गठबंधन, और अगर उसको हम क्या कहते हैं कि 2014 के चुनाव के आधार पर अगर हम उसको देखें तो 2014 के चुनाव में बीजेपी को 23 सीटें मिली थी और शिवसेना को 18 सीटें मिली थी और दोनों ने एक तरह से क्लीन स्वीप किया था। अगर उस आधार को देखें और पाँच साल में जो परिवर्तन हुआ है तो साल 2019 की स्थिति कैसी लगती है वहाँ पे?
दो चीज़ है, एक तो यह है कि इस वक्त भी बीजेपी शिवसेना का पलड़ा महाराष्ट्र में मुझे तो लगता है कि भारी है, तो वो इस वक्त कितने सीट ले आएंगे वो अलग बात है कि उस तरह से जो क्लीन स्वीप पिछले बार था अड़तालीस सीटों में से मुख्यतः सीट उन्हीं के पास, बयालीस सीट उन्हीं के पास थी, तो उसको देखते हुए उस तरह का स्वीप होगा या नहीं होगा ये ज़रूर सवाल है, पर मुख्य भूमिका अभी भी चुनाव में उन्हीं को दिखता है अभी तक।
हम्म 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 बयालीस सीटें लगभग, हाँ। हम्म हम्म
तो इसमें दो कारण हैं।
हम्म हम्म
एक तो यह है कि जो एनसीपी और कांग्रेस का गठबंधन हुआ है, महाराष्ट्र में छोटे-छोटे बहुत सारे और पार्टियां हैं, तो उनके साथ कोई अलायंस स्टिच करने की उनकी कोशिश रही नहीं, ये तो कामयाब नहीं रही। उसमें मुख्यतः लेफ्ट के साथ कोई एडजस्टमेंट नहीं हुआ।
हम्म
इसके बाद वहाँ लेफ्ट में सिर्फ सीपीआई सीपीएम नहीं बट पीडब्ल्यूपी भी है, पेजेंट एंड वर्कर्स पार्टी, पुरानी वामपंथी पार्टी ताकत वहाँ पे है।
हम्म हम्म हम्म
इसके बाद वहाँ पर आपका prakash ambedkar, उसका भी, उनका भी एक भूमिका है।
हम्म
तो हाँ, ओवैसी और prakash ambedkar जो, जो गठबंधन हुआ है उससे भी इस कांग्रेस और एनसीपी का चुनाव में लॉस होने का संभावना है।
हम्म
तो इसको देखते हुए हो सकता है छोटे-छोटे वोट्स हैं इनके पास, बहुत ज़्यादा नहीं है, पर इसको ऐड अगर करें तो चुनाव में पलड़ा इधर से उधर करने की क्षमता रखते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और यही वजह है कि छोटे पार्टियों को इकट्ठा, इकट्ठा करके एक अपने साथ रखना, ये भूमिका कांग्रेस एनसीपी महाराष्ट्र में अदा नहीं की।
हमारी टीम ने जो आकलन लगाया इस क्या कहते हैं कि पाँच प्रतिशत अगर स्विंग होता है वैसी स्थिति में तो लगभग 25 सीटें आ सकती हैं एनसीपी और कांग्रेस के गठबंधन को, और 23 पे रह सकती है भाजपा और शिवसेना की। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो महाराष्ट्र किसानी डिस्ट्रेस को लेकर के, किसानी अशांति को लेकर के, ड्राउट को लेकर के, फिर उनकी जो सीवर जलयुक्त जो योजना थी, इन सारी चीज़ों को लेकर के, लोन वेवर को लेकर के बहुत ज़्यादा झकझोरने वाली स्थिति में इन पाँच सालों के अंदर रहा है। ऊपर से राज ठाकरे जिस तरीके से बयान दे रहे हैं, इन सारी स्थितियों को लेकर के देखें तो अगर ये स्थिति होती कि prakash ambedkar और A I M M M Owaisi की पार्टी ये सब मिलकर के अगर कांग्रेस के साथ होती तो स्थितियां बहुत अधिक।
देखिए, ये तो ऐसी होती तो क्या होता, इस पर न जाए, क्योंकि ओवैसी साथ कभी आया नहीं है और ओवैसी को बहुत लोग मानते हैं डिसरप्टिव पॉलिटिक्स का गेम प्ले करते हैं, उसको छोड़िए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
हम यही कह रहे हैं कि वहाँ पर और भी छोटे छोटे पार्टियाँ थी, prakash ambedkar से अलग से भी बात हो सकती थी, पर क्यों नहीं हुआ, किसकी दोष है, उस पर न जाते।
हम्म हम्म
पर यह बात है कि ये अदा, ये जो भूमिका है कांग्रेस और एनसीपी अदा नहीं कर पाए कि सबको दूसरों को अपने साथ जोड़ने की, इसके वजह से क्या होने वाला है, ये इसकी हम चर्चा कर रहे थे।
हम्म हम्म
और ये भी है कि जो आप कह रहे हैं कि ड्राउट है वहाँ पर, पानी की बड़ी समस्या है, बारिश नहीं हुई ठीक से, तो ये है घटना, किसानों के संघर्ष रहे हैं, तो इसका विदर्भ में तो लगता है इसका असर पड़ेगा और पड़ भी रहा है, पर दूसरे क्षेत्रों में कितना पड़ेगा देखने की बात है।
हम्म समस्या। हम्म।
हाँ, ये बात ज़रूर है कि 42 सीटें 48 में बीजेपी को नहीं आने वाला है, बीजेपी शिवसेना को नहीं आने वाला है, पर बहुत घट जाएगा ये भी मैं इस वक्त इस पे मैं विश्वास नहीं कर रहा करता हूँ। देखना पड़ेगा क्या होगा, चुनाव तो जब डब्बे ईवीएम्स खोलेंगे तभी पता चलेगा क्या होता है। पर अभी देखते हुए मैं ये कहूँगा कि मेरे हिसाब से महाराष्ट्र उन्हीं के झोले में बहुमत को लेकर जा रहा है। कितना मार्जिन होगा, कितना सीट होगा, ये देखने की बात है।
शुक्रिया प्रबीर। तमिलनाडु में प्रभावी गठबंधन था, इसलिए भाजपा हारते हुए दिख रही है। देखिए आगे क्या होता है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।